इस बार सिस्टम के दो ऐसे इंटरेस्टिंग ऐप के अपडेट हमें देखने को मिले ना, जिसके वजह से आपके फ़ोन के अंदर काफ़ी अमेजिंग से चेंज देखने को मिलेंगे। और बहुत कम ऐसा होता है कि आपको कुछ नया स्पेशल है जो चेंजिंग देखने को मिलता है आपके फ़ोन के अंदर सिस्टम ऐप अपडेट के साथ। और आज का यही टाइम है जहाँ पे आप काफ़ी अमेजिंग सी चीज़ें हैं जो कर सकते हो अपने फ़ोन के अंदर सिर्फ और सिर्फ सिस्टम के ऐप्स को अपडेट करके। और आज मैं आपको इन्हीं दो सिस्टम ऐप के अपडेट के बारे में बताने वाला हूँ जो कि आपको काफ़ी ह्यूज चेंज है जो प्रोवाइड करके देंगे, जो कि ऐप वेल्ट और गैलरी एडिटर है। तो वीडियो को पूरा लास्ट तक वॉच करना और मैं आपको पूरी डिटेल दूंगा कि ये किस तरीके से काम करता है और क्या-क्या फीचर्स एंड चेंज आपको देखने को मिलेंगे आपके फ़ोन के अंदर। और हाँ, आपका miui 13 या miui 14 है तो उस पर आप इसे जो ट्राई कर सकते हो, टेस्ट कर सकते हो और आप कमेंट करके बताना कि आपके डिवाइस के अंदर प्रॉपर काम किया या कुछ फीचर्स आपको मिसिंग देखने को मिले, क्योंकि कई सारे फीचर्स ऐसे होते हैं जो कि डिवाइस के अनुसार लॉक्ड होते हैं, तो किसी किसी में देखने को मिल सकते हैं और किसी किसी में नहीं मिलते हैं। तो चलिए आज के वीडियो को शुरू करते हैं और अच्छा लगता है तो लाइक कर देना और प्लीज़ आपसे एक ही रिक्वेस्ट है, इस वीडियो को हो सके तो शेयर जरूर करें अपने दोस्तों के साथ और सोशल मीडिया पे। सबसे पहले आपको क्या करना है, ऐप वेल्ट का जो एपीके दिया गया है उसे आप डाउनलोड कर लो और एडिटर का ऐप वेल्ट को सिंपली आप अपडेट कर लो। अगर आपके पास Redmi और Xiaomi का फ़ोन है तो इस तरीके से अपडेट का ऑप्शन है जो शो करेगा, जबकि अगर आपके पास पोको का फ़ोन है तो डायरेक्ट इंस्टॉल का ऑप्शन शो करेगा, तो आप दोनों पे इसे जो यूज कर सकते हो। बट एक्चुअली में ये हमारे जो Xiaomi और Redmi डिवाइस के लिए है, लेकिन आप इसे पोको पे भी यूज कर पाओगे। तो जैसे इसे आप इंस्टॉल करोगे आपको इसका वर्जन दिखाई देगा 13.9। अगर इस तरीके से वार्निंग आता है तो इग्नोर मारो, ये सिस्टम ऐप अपडेट है, टेंशन मत लेना कि भाई वार्निंग दे रहा है तो बेकार है। और यहाँ पे ओपन एनीवे कर दो, डायरेक्ट आपको यहाँ पे ऐप वेल्ट ओपन हो जाएगा। अब यहाँ पे प्लस पे टैप करोगे तो ये विजर सपोर्ट आपको दिखाई देगा आपके पोको के अंदर भी और आपके Redmi के अंदर भी। मैं थोड़ी देर में आपको दिखाऊंगा पोको डिवाइस में, टेंशन मत लो, ठीक है। तो इस तरीके से ओपन होगा और Redmi के लिए तो कॉमन चीज़ें हैं, लेकिन इसके अलावा क्या होता है कि अगर आप जो भाई अपने Redmi और Xiaomi के फ़ोन पे जाते हो तो यहाँ पे आपको विजर सपोर्ट मिल जाता है, ठीक है। लेकिन पोको पे आपको दिखाई नहीं देता, ओल्ड दिखाई देता है। लेकिन एक ऐसा चेंज है जो कि दोनों पे काम करेगा और उसके लिए आपको जरूरत पड़ेगी एक्टिविटी लॉन्चर की, जो कि आप प्ले स्टोर से डाउनलोड कर लेना और इसे ओपन करना। ओपन करने के बाद रिसेंट पे जाओ, लॉन्ग प्रेस करो, सेटिंग पे जाओ, अदर परमिशन पे जाओ और यहाँ पे जो है ना होम स्क्रीन परमिशन ये पहले से डिनाई रहता है, इसे आपको जो है अलाउ कर देना है इस तरीके से। अब यहाँ पे वापस आप एक्टिविटी लॉन्चर पे आ जाओ। आने के बाद आपको यहाँ पे दिखाई देगा ऐप वेल्ट, या फिर आप सर्च कर लेना, इस पर क्लिक करो, कई सारे सेटिंग आपके सामने आ जाएंगे। आ जाने के बाद यहाँ पे एक आपको सर्च का जो आइकन देखने को मिलेगा जो कि ये रहा, इस पर टैप करोगे तो कुछ इस तरीके से आपके सामने पॉपअप आ जाएगा, ठीक है। आप बैक करो, इस पर जो लॉन्ग प्रेस करो और क्रिएट शॉर्टकट कर दो, ये आपके होम स्क्रीन पे बन जाएगा जब आप एक्टिविटी लॉन्चर को एक्स्ट्रा परमिशन दोगे तो। अब यहाँ पे इस पे जैसे ही आप एग्री पे क्लिक करोगे ना, ये सर्च बार ओपन होगा, जहाँ पे ये हर एक चीज़ जो सर्च करके ला के देगा आपके फ़ोन के अंदर जो भी फाइलें रखी हो, चाहे कॉन्टैक्ट हो, फाइल्स हो, म्यूजिक हो, एप्लीकेशन हो, हर एक चीज़। जैसे कि अगर मैं यहाँ पे सर्च करता हूँ फ्लिपकार्ट, तो I think Flipkart नहीं है मेरे पास, नहीं है, लेकिन देखो ऐप से जितने भी एप्लीकेशन है वो सामने आ चुके हैं। उसके बाद अगर मैं यहाँ पे टाइप करूँ क्या, तो भाई नज़र नहीं आ रहा मुझे, वाई टी, ठीक है, यूट्यूब में टाइप करता हूँ, देख सकते हो यूट्यूब आ गया और यू से जितने एप्लीकेशन है वो आपके सामने जो आ जाएंगे। तो इस तरीके से आप कोई भी चीज़ें जो यहाँ पे सर्च कर सकते हो और वन टाइम में एक्सेस जो कर सकते हो। यहाँ पे अगर आप सेटिंग पे जाओगे तो यहाँ पे एक्स्ट्रा परमिशन भी आप दे सकते हो ताकि बाकी अदर फाइलों को भी ये सर्च कर सके आपके लिए, जैसे कि लोकल फाइल और कॉन्टैक्ट वगैरह। अगर आप चाहते हो कि ये कॉन्टैक्ट को भी सर्च करके लेके आए तो आप कॉन्टैक्ट का भी परमिशन यहाँ पे जो दे दो। और गेट ऐप है यानी नहीं रहेगा आपके फ़ोन के अंदर तो वो गेट ऐप से सजेस्ट कर देगा। जैसे कि मैं अगर यहाँ पे सर्च करूँ व्हाट्सएप तो यहाँ पे रहा भाई, ठीक है, यहाँ पे मैंने व्हाट्सएप टाइप किया और मैं इस पे जैसे मैं यहाँ पे टाइप करूंगा ये डायरेक्ट आपको गूगल पे लेके चला जाएगा और ऑनलाइन सर्च करके दे देगा, जो कि आपके फ़ोन के अंदर नहीं है। बट मेरे फ़ोन के अंदर अभी फिलहाल गैलरी एडिटर का एप्लीकेशन और ऐप वेल्ट का, तो मैं यहाँ पे टाइप करता हूँ गैलरी, ठीक है। तो यहाँ पे जैसे मैंने टाइप किया गैलरी, आप देख सकते हो यहाँ पे गैलरी का जो ऑप्शन आ चुका है, जहाँ से आप डायरेक्टली उसे ओपन कर सकते हो और एक्सेस कर सकते हो। तो इस तरीके से सर्च बार आपके लिए जो काम करेगा, साथ साथ कैच क्लीन का और मेमोरी यहाँ पे मैनेजमेंट का भी ऑप्शन आपको देखने को मिल जाता है, जो कि आप यहाँ से जो डायरेक्ट उसे एक्सेस कर पाओगे। तो ये चीज़ मुझे काफ़ी अच्छा लगा और इसका मैंने शॉर्टकट बना दिया है। तो यहाँ पे होम स्क्रीन पे देखने को मिलेगा, जो कि ये हमारा डायरेक्ट ऐप वेल्ट पे जाएगा और ये इसका है जो सर्च बार। तो आप इस तरीके से इनका शॉर्टकट बना के यूज में है जो ला सकते हो और आप बेनिफिट ले सकते हो। रही बात पोको पे ये कैसे काम करेगा, तो ये मेरे पास पोको का डिवाइस है और इसमें miui 13 फिलहाल रन कर रहा है और मैंने इसी के ऊपर है जो इसे डाल रखा है। जहाँ पे आप देखो कि ऐप दो नजर आ रहे हैं, एक इसका खुद का डिफॉल्ट वाला है जो कि पोको का है और एक जो मैंने अभी जो Xiaomi वाला डाला है वो हमें देखने को मिलता है कुछ इस तरीके से। तो देखो यहाँ पे प्लस का साइन नहीं है पोको वाले में, जबकि यहाँ पे मैं आता हूँ तो यहाँ पे प्लस का साइन देखने को मिलता है और ऐप दिखाई देता है। तो ये आपके काम करते हैं, यहाँ पे एडजस्ट हो जाते हैं, बट इसे आप ड्रैग एंड ड्रॉप करके होम स्क्रीन पे जो नहीं ला सकते क्योंकि ये Xiaomi के लिए पोको में काम कर रहा है, बट होम पे है जो नहीं आता, सिर्फ साइड में ही रहता है। बट अगर आप सेम यहाँ पे एक्टिविटी लॉन्चर यूज करते हो तो इसमें भी आपको जो शॉर्टकट क्रिएट करने का बेनिफिट मिल जाएगा और आप यूज में है जो ला सकते हो, जो कि काम करता है। लेकिन अगर काम नहीं करा आपके डिवाइस में तो मे भी आपके डिवाइस के लिए फीचर्स अनलॉक नहीं हुआ है, तो आपको थोड़ा वेट करना होगा ओटीए अपडेट वगैरह का, या फिर शायद देखने को भी ना मिले। अब बात करते हैं हमारे दूसरे एप्लीकेशन का, जो कि बहुत ज़्यादा चेंज आपको देगा अगर आप एडिटिंग वगैरह थोड़ा ज़्यादा करते हो तो। तो सिंपली क्या करना है, इस गैलरी के एडिटर को है भाई अपडेट कर लेना है अपने फ़ोन के अंदर। अगर इंस्टॉल का ऑप्शन देता है तो इंस्टॉल कर लो, अपडेट का देता है तो अपडेट कर लो, क्योंकि ये एक लेटेस्ट एपीके वर्जन है जो कि अपडेट हो जाने के बाद आप होम पे आ जाओ। सिंपली कुछ फोटोज वगैरह क्लिक कर लो अपने कैमरे वगैरह से, उसके बाद गैलरी पे आओ, ठीक है। अब यहाँ पे आप कोई फोटो पिक करो, जैसे कि ये फोटो रहा, इसे एडिट पे जाओ। एडिट पे जाने के बाद ये परमिशन लेगा जब आप फर्स्ट टाइम ओपन करते हो तो। अब देखो यहाँ पे एआई और ब्यूटीफाई, ये जो ब्यूटीफाई का ऑप्शन है ना आपको पहले देखने को नहीं मिलता था, ये सिर्फ और सिर्फ चाइना वाले रोम के अंदर रहता था या फिर चाइना वाला जो अपडेट आता था उसके अंदर। बट अब ये ग्लोबल पे भी काम कर रहा है क्योंकि ग्लोबल के अंदर भी आ चुका है, लेकिन अभी आपको मिलेगा नहीं जब तक कि आप एपीके नहीं डालते, क्योंकि इसे नॉर्मली आने में टाइम लगने वाला है। तो आप अभी कभी एक्टिवेट कर पाओगे। तो अगर कोई भी ऐसा फेस वाला है भाई, यहाँ पे आपका इमेज है, तो यहाँ पे ब्यूटी के लिए आप स्किन को, फेस को, बॉडी को और एचडी पोर्ट्रेट वगैरह को कंट्रोल कर सकते हो।
और एक अलग सा है जो लुक है जो दे सकते हो अपने इमेज के अंदर। लेकिन उसके अलावा यहाँ पे एआई देखने को मिलता है, जहाँ पे इरेज का ऑप्शन है और इस पर टैप करने के बाद यहाँ पे आप देखो परसेंटेज के रूप में है जो डाउनलोडिंग है जो स्टार्ट करता है, जो कि पहले हमें परसेंटेज देखने को नहीं मिलता था। तो यहाँ पे ये भी चेंज हो चुका है, जो कि देखने में काफ़ी सही लगता है। इसे कंप्लीट डाउनलोड होने के बाद इस पर आप जैसे टैप करोगे आपको यहाँ पे एक रिमूव ऑब्जेक्ट का ऑप्शन देखने को मिलेगा, जहाँ पे इस तरीके से जो साइन दिखाता है कि कैसे रिमूव करना है। तो इसे कट करते हैं, इसे डाउनलोड कर लेते हैं, ये भी कुछ सेकंड में डाउनलोड हो जाएगा। अब इमेज में जो भी आपको एक्स्ट्रा और फालतू चीज़ें दिखाई दे रही है ना, उसे आप आसानी से इरेज कर सकते हो। फॉर एग्जाम्पल मैं यहाँ पे जो रुमाल रखा हुआ है ना, इसे मैं यहाँ पे इरेज करना चाहता हूँ, तो इसे सेलेक्ट करूँगा, इसे पूरा इस तरीके से मैं कलर कर दूंगा, ठीक है। कलर कर देने के बाद ये ऑटो जो डिटेक्ट करा है कि आपने भाई किस ऑब्जेक्ट को है जो सिलेक्ट करा है, तो इसने जो डिटेक्ट कर लिया यहाँ पे और गायब कर दिया। आप देखो यहाँ पे है जो गायब हो चुका है। तो आप जितने अच्छे से सिलेक्शन करोगे उतने अच्छे तरीके से जो ये इसे इरेज करता है। फिर से अगर यहाँ पे व्हाइट लाइन है, अगर मैं उसे भी इरेज करूँ तो, तो भाई इसे फिलहाल हमें जो मार्किंग करना होगा। और मार्किंग के टाइम पे ये प्रीव्यू है जो यहाँ पे छोटा सा शो करता है, जहाँ पे आप देख करके अच्छे से मार्किंग कर सकते हो कि भाई आप सही जगह पे मार्क लगा रहे हो या फिर नहीं लगा रहे। अब मार्क करने के बाद थोड़ा सा छोड़ दो, ये प्रोसेसिंग लेगा और अब वहाँ से भी इसे है जो गायब कर दिया। तो इस तरीके से ये सारी चीज़ें आप है जो कर सकते हो अपने इमेज से, जो कि काफ़ी अच्छा लगा मुझे। और फ्रूट से शैडो रिमूव करने का फीचर्स तो काफ़ी टाइम पहले ही आ चुका था, तो इसके बारे में आपको ऑलरेडी पता होगा। और बाकी ये सारे लाइन और पीपल रिमूव पहले से ही हमें देखने को मिलते हैं। उसके बाद यहाँ पे आपको स्काई का देखने को मिलता है और इसमें भी परसेंटेज जैसा है जो डाउनलोड होगा, जो कि पहले परसेंटेज नहीं शो करता था। तो यहाँ पे डाउनलोड हो गया, इस पर टैप करते हैं आपको जो सारे स्काई के फिल्टर्स वगैरह देखने को मिलेंगे, जो कि आप यहाँ पे जो यूज कर सकते हो। बाकी स्टिकर्स वगैरह आपको देखने को मिल जाता है, यहाँ पे फ्रेम वगैरह देखने को मिल जाता है। उसके बाद बेसिक पे आपको देखने को मिलता है क्रॉप, ठीक है। क्रॉप पे आने के बाद ये सारे क्रॉप तो आपने ऑलरेडी देख रखे होंगे, लेकिन इसमें एक दो ऑप्शन शायद I think नए ऐड करे गए हैं। तो ये था हमारा फोटो का। लेकिन अब अगर हम बात करते हैं अपने वीडियो का, यानी वीडियो का अगर आपको एडिट करना है तो उसमें क्या चेंज नजर आता है। तो सबसे पहले आप जैसे ही कट करने की कोशिश करोगे वीडियो को, तो अगर आपका फर्स्ट टाइम कर रहे हो तो फाइल डाउनलोड करेगा कुछ इस तरीके से, तो थोड़ा सा वेट करना है और आपके फ़ोन के अंदर इंटरनेट कनेक्शन होना चाहिए। उसके बाद ये डाउनलोड हो जाएगा, इंपोर्ट करेगा। अब यहाँ पे आपको देखने को मिलता है फिल्टर, जो कि ये प्रीव्यू तो आपने पहले भी देख रखा है। और यहाँ पे कस्टम का भी ऑप्शन आ चुका है, जहाँ पे आप लट्स वगैरह जो कि क्यूबिक के नाम से रहता है उसे इंपोर्ट करके यहाँ पे कलर ग्रेडिंग कर सकते हो अपने वीडियो के अंदर, जो कि आपका जो प्रीमियर प्रो में यूज होता है ना लट्स, सेम वही लट्स यहाँ पे काम करेगा, कोई डिफरेंट फाइल नहीं रहता। तो ये मुझे काफ़ी सही लगा। उसके बाद यहाँ पे आपको देखने को मिलता है इनहेंस और यहाँ पे कैप्शन और साउंड ट्रैक वगैरह सेम, और यहाँ पे एक प्रो का ऑप्शन भी। और आप यहाँ पे देखो कि ये जो आपको एस्पेक्ट रेशियो जो कि इस तरीके से प्रीव्यू शो करता है, जो कि पहले नहीं था, तो इसे आप कट करो। यहाँ पे इस तरीके से आप अपना जो रेशियो वगैरह जो सिलेक्ट कर सकते हो, अपना कैसा चाहिए कैसा नहीं चाहिए।
ये चीज़ मुझे यहाँ पे रियली में काफ़ी सही लगी। और यहाँ पे आप देखो स्पीड कंट्रोल के साथ साथ ये जो प्ले का बटन है ना, ये प्ले का बटन पहले हमें इस साइड देखने को मिलता था, लेकिन अब इसे जो यहाँ पे मूव किया गया है तो ये भी आपको यहाँ पे चेंज नजर आता है, छोटा सा बस लेफ्ट से राइट किया गया है। और जैसे आप यहाँ पे प्रो पे स्विच करोगे, यहाँ पे बाकी अदर ऑप्शन आपको जो देखने को मिल जाते हैं, जो कि कस्टम वगैरह का है, इनहेंस वगैरह का है, यहाँ पे कैप्शन साउंड ट्रैक वगैरह का। काफ़ी अच्छा है उन यूजर्स के लिए जो कि वीडियो एडिटिंग या फोटो एडिटिंग वगैरह करते रहते हैं, तो उन्हें कोई थर्ड पार्टी एप्लीकेशन की जरूरत नहीं पड़ेगी। तो आप कमेंट करके बताना कि क्या आप फोटो एडिटिंग या वीडियो एडिटिंग करते हो या नहीं, क्योंकि आजकल भाई सोशल मीडिया का ज़माना है, रील्स का ज़माना है, और ऐसे में हर कोई आजकल वीडियो बनाते रहता है। तो Miui का जो गैलरी है और ये जो एडिटर वाला लेटेस्ट अपडेट है ना, आपके काफ़ी ज़्यादा हेल्प करने वाला है, जो कि आपको फुल मज़ा दिलाएगा डेली लाइफ के यूजेज के हिसाब से। तो भाई आप बताना कि ये दो अपडेट आपको कैसे लगे और कितने यूजफुल होने वाले हैं आप सभी के लिए। और हाँ, एक चीज़ और मैं यहाँ पे क्लियर कर दूँ कि एप्लीकेशन के जो अपडेट आते हैं ना, वो तीन टाइप से हमें अपडेट देखने को मिलते हैं। पहला अपडेट होता है जो कि ग्लोबल का, जो कि इंडिया ग्लोबल दोनों सेम रहता है। दूसरा अपडेट होता है चाइना का, और तीसरा अपडेट होता है ग्लोबल और चाइना। यानी जो ग्लोबल और चाइना का रहता है ना, वो दोनों के सॉफ्टवेयर पे काम करता है, चाहे ग्लोबल का हो, इंडिया का हो या चाइना का हो। लेकिन जो चाइना वाला होता है वो सिर्फ चाइना वाले सॉफ्टवेयर पे काम करता है, और जो ग्लोबल का होता है वो सिर्फ ग्लोबल इंडिया वाला पे है जो काम करता है। तो हमारा जो ये ऐप वेल्ट है ये हमारा ग्लोबल का है, ठीक है, इसमें कोई भी चेंजिंग नहीं है। और ये जो हमारा गैलरी है ये ग्लोबल चाइना है, यानी आपके पास अगर चाइना वाला रोम है तो उस पर भी ये काम कर जाएगा, अगर आप इंडिया का या ग्लोबल का रोम यूज कर रहे हो तो उस पर भी काम कर जाएगा और आप मज़े से इसका बेनिफिट ले पाओगे। तो अगर आपको अच्छा लगता है और आप यूज करना चाहते हो तो Download Link मिलेगा डिस्क्रिप्शन में, आप डाउनलोड करो, यूज करो। और एक ही रिक्वेस्ट रहेगा, प्लीज़ यार लाइक करके शेयर जरूर करना अपने दोस्तों के साथ, ताकि ऐसे इंटरेस्टिंग अपडेट के वीडियो मैं आपके लिए लेके आ सकूँ। So thanks for watching, tata, bye bye.